महानभाव, देवियों और सज्जनों, मैं कश्मीर के उस राज खांदान से मेरा वज्च जुड़ा है, जिसे उठा कर ऐसे बाहर किया गया जैसे दूद से मक्खी निकाली जाती है। और उसके करदार जाता है हमारे ततकालीन प्रधान मंतरी जवाहरलाल नहरूजी को, जो कि क्या परसनल वेमनस्य था उस राज वंच से, मैं नहीं जानता। लेकिन वो वहाँ पे उस राज वंच को हटा कर एक और राज वंच स्थापित कर गए। जिसे उनको अपने समय में ही एक बंदा तो खारिज करना पड़ा, लेकिन वो पूरी की पूरी खपत आज हमारे सर पे पढ़ी है। और एक नई कोलोनाइजेशन है साब कश्मीर में। दोगरों ने, दोगरा योधाओं ने तो तलवार के बल पे पूरे कश्मीर को एक अठा किया था और जम्मु कश्मीर का प्रांत बनाया था। अब साब हमें एक नई कोलोनाइजेशन देख रहे हैं। और ये colonization वहां उल्टे पाउं बरेली को वो बचारे डोगरों के सर पड़ी है और बचारे लदाह के लोगों के सर पड़ी है और वो एक नई colonization, एक नई blatantly communal dispensation के नीचे I will not mince one word, ना मैंने आज तक या है और I am not about to start, हमारा रोना ये है साब कि मैं भी अपना दिल खोल के रोदू क्योंकि हम सब उसी गिला से तरफ रहे हैं, हमारा रोना ये है साब कि जिनको हमने चुन के भेजा कि साब आप तो कर दो, अरे तुम्हारे साड़े चार साल तो क्या तुम्हारा पांचवा साल अब आने वाला है और क्या किया है, एक बड़े करता धरता हैं, अब रामादव जी हैं, किते बड़े-बड़े लोग हैं साब, हम तो छोटी हस्ती हैं, वो हम किसी एक कश्मेरी समुदाय का ऐसे ही हो रहा था, तो उन से मेरी भेंट हुई, तो ब सुरंदर हो, कितने बड़े योधा हो, तुमको रात को बोलें कि अग मुझे टाइगर हिल चाहिए, सुबह मैं as a commander सिर्फ ये चीज़ बोलूगा, यार टाइगर हिल किदर है, सर मैं लेफ्ट हुक मार रहा था और 22 कानी थी, वहां से तोप, यहां से cut-off group, to hell with you, is, have you delivered सारे जैसे commander की जरूरत नहीं, I'm sorry, I'm sacking you, I'm sending you home where you belong, with the ladies and the children, ठीक है, तो बात थोड़ा गर्मी पर आगई, क्योंकि मामला रौश का है, मामला जनोसाइड का है, आपने उठा के पूरा समाधा है, उकार के फेका है, जो बिचारे सर्दी बरफ में रहने बाले, आपने उनक जबू की लो में साया है, तबू के नीचे, और कितने साल साल होगे तुम, कितने साल साल होगे तुम और, मैंने उनसे सिर्फ ये पूछा, राम महदव जी, आप महान भाव हैं, बड़ी महान हस्ती हैं, मुझे सिर्फ एक आंकड़ा बताईए, आपने कितने कश्मीरी पंड वापस भेजें, प्लीज, उस वकर धाई साल ही होए थे, आप भी थे उस पर, कि कितने कश्मीरी पंडित आपने वापस भेजे हैं, अब मेरे मूँ पे लाल रंग होते देखके, कुछ दोस्तों ने पीछे खीचा, यार रहने दो, रहने दो, नहीं बक्षिस आप नराज न मेज़कर्स काट मारे, कतल कर दिया वहाँ पे उनका, ठीक है साब, और मैं बताओं आपको, मैंने का साब, एक NIT इंस्टिटूशन है आपके वहाँ शिर्नगर में, वहाँ के बच्चे जब वहाँ पे मैच हो रहे थे, हिंदुस्तान, पाकिस्तान के, तो नारे लगे तो व बच्चे साब भारत का जड़ा लेके, वो केमपस के उन्होंने गिड़े मारे जैसे पंजाबी में बोले जाता, गिड़े लगाए साब, दो कंपनी साब जेहंड के पुलीस की वहाँ पे आई, नौ बच्चों की हड़ियां तोड़ दी, बीस बच्चे हस्पताल में डाले, बच्चे हस्पताल में डाले और वहाँ सारा कैमपस साब खाली होके, जम्मू और दिली में, मैंने का साब, यह हमारी अचीवमेंट है, बताईए, प्लीज, मैं एक फौजी की तरह से आपको बता रहा हूँ, मैं आपको आंकडे दे रहा हूँ, कि जो कश्मीरी पंडिस हमा अपना राज हो गए, और मैं छोटी समझ वाला बंदा हूँ, इतनी राजनीती की समझ नहीं है मुझे, तो वो कहने लगे, बक्षी जी, आप मुझे बताईए, वो वहाँ पढ़ने गए थे, या पॉलिटिक्स करने गए थे, तो हमने उन से दीरे से बोला, राम आदव जी ये आपने जेनियू के लड़कों लौटों को पूचा, ये आपने, वो जो कहा है, वो बंगाल के पास, वो वहाँ पे अपना, जादवपर युनिवर्स्टी में पूचा, हैदराबाद में पूचा, कि ये पॉलिटिक्स करने आए है, ये परने आए है, और देश का जंडा फेराना पॉलिटिक्स है, तुम, यार इसे पॉलिटिक्स, इस नाट ब्लडी पॉलिटिक्स, ये मेरा देश है, और आप जामते हैं, फेस्बुक पे आपने देखी होंगी वो तस्वीर हैं, जिसमें वो जंडे, इस देश का जंडा, ट्रैश कैन्स में डाल दिया गया था, एक लड़का यहां से जोश में कया, वो वहाँ शिरनगर में जंडा पहलाने, ऐसी मार मारी है, ऐसी मार मारी है वहाँ पे, और जब पाकिस्तान के और ISI के जंडे फेराए जाते हैं, तो हमें बोला जारा था, ये तो बच्चे हैं साब, जब हमारे जवानों के सर फोड़े जा रहे थे, हमें कहा जा रहा था साब, ये तो बच्चे हैं साब, यार बड़े खतरनाक बच्चे हैं, भटके हुए हो या लटके हुए हो, ये माफ कीजिए, बड़ा खतरनाक ये है, एक देश में एक निजाम हो सकता है, पचास निजाम नहीं हो सकते, अगर सिर्सा हर्या में लेट मी आस्किव डारेक्ट अगर सिर्शा हर्याना में डेरा सच्छा सौदा वाले रॉइट करते हैं तो पुलीस को एक अच्छा टॉफ मैजिस्ट्रेट और ने था चलाओ गोली नुमरी कें टेक देलाओ इंटो इस ओन हैं चालाओ गोली चलाओ ऑच्छतिस एक दिन मे भारत के नागरिक मर जाते हैं चार घंटे के अंदर च्छतिस नागरिक मर जाते हैं कोई पिलेट गन नहीं चली कोई वाटर होस नहीं चला कोई चर्रे नहीं चले साब सीथा गोली चली च्छतिस नागरिक वहाँ पे गिर गये किसी पुलीस वाले के खिलाफ एफ आई आर दर्ज हुआ किसी human right group ने बवाल खड़ा किया लेकिन अगले दिन साहब वहाँ पे पूर्ण रूपेण शांती थी कि पूर्ण रूप से शांती थी क्योंकि जो करना चाहिए था वो कर दिया गया बेवाजा किसी को सर नहीं चड़ाए गया देखिए साहब कश्मीर की लडाई हारने का कोई सवाल नहीं है क्योंकि ये बुनियादी लडाई है क्योंकि ये बुनियादी लडाई है क्यों बुनियादी लडाई है आप कहते हैं secular democratic republic हमने डाला है ना साहब शब्द secular अरे साहब मैं फौज से हूँ जहां हम किसी का धरम जात मजब नहीं पूछते हम तुम्हें कहते हैं कि जब तुम आज फौज के अंदर अरे अपना जात पात अपना कास्ट अपना मज़ा बार गेट के रखके आजा तू हिंदुस्तानी है बस ठीके साहब पार्टिशन के टाइम पे हमारे जो एक सो पचास जो मिलियन पंद्रा करोर से ज़्यादा जो हमारे यहां पे मुसल्मान भाई हैं वो पाकिस्तान नहीं गए वो यहीं ठैर गए बिकॉस जो भी कुछ रीजन हो कि शायद उनमें विश्वास था कि यहां वो रह सकते हैं यहां उनका गतलोगारत नहीं होगा इसी धार से दी तो जिसका कटलोणे वाला होता है वो रह जाता है वो रह जाता है उसको उमीद थी कहीं नहीं यार इतने गए लोग नहीं है इस देश के वो रह गए उन में से कई Company, Quartermaster, Havaldar, Abdulhameer, Paramveer Chakra, Marno Pran Brigadier Usman Mahavir Chakra, Marno Pran इन लोगों ने कुर्बानी दिये आप मुझे बताईए if you let 5 million Muslims of the valley go only on the basis that they are Muslims what right will you have tomorrow to hang on to 150 million Indian Muslims loyal citizens बताईए लेकिन यहां पे बिलकुल सही कहा मेरे भाई ने Professor साब ने बिलकुल सही कहा यहां एक तबका है अब बिका हुआ है या क्या उसको तकलीब है हमारी बिरॉक्रसी में हमारे राजतंत्र में which is bent upon giving कश्मीर दे देना चाहतर है लड़के मर गए हमारे लड़के अरे तुम उन लड़कों की चान वापत दे सकते हो अरे तुम उन विज्वा को उसका आदमी वापत दे सकते हो उसनात को उसका बाप बापत दे सकते हो दस अजार से जादा शहीद हो चुके है और यहां तो साब की कैसे दिया जाए कैसे फेसिलिटेट किया जाए मैं हवा में नहीं बात कर रहा मैं जंगों की पैणाईश हूँ I am equally a state subject और कोई ना मुझे भोले की मेरे को बोलने का हक नहीं है तुमसे ज्यादा हक है ठीके साब और मैं आपको बताता हूँ मेरी पूरी जिन्गी वहां लड़ते लड़ते गुजर गई है और जब मैं किस तवार में sector commander था ये तो बिचारों ने आज बताया कि किस तरह legal तरीके से किस तरह government fiat से पटवारियों के रास्ते वो जो है वहाँ पे आप एक colonization कर रहे है आप demographic changes लाने की कोशिश कर रहे है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 2000 से 2002 के end तक मैं वहाँ पे sector commander था किस तवार में और मेरे सामने मैंने वहाँ जाके campaign शुरू किया मैंने कहा मेरे प्यादा नहीं मेरे को चाहिए किसी प्यादे की लाश नहीं चाहिए एक प्यादा मरता है दस बिचारे बच्चे को हाँ से कोई खड़ा करके ले आता है क्रिकेट के बहाने मुझे उनके top commander चाहिए मुझे खासतर पाकिस्तानी चाहिए विजवियार पास्पोर्ट मेरे देश में आए है हट नहीं आ सकते हैं तुम ले घर में बकार पास्पोर्ट बकार विजविजा काहिए आओ तो उस सल लुख पहांचेगे घाया के रकेंग ते रहें को हमने मारने शूरु किये सारे चिंचुन के पाकिस्तानी डिविशनल कमांडर, डिस्ट्रिट कमांडर, तहसील कमांडर, नहीं लगा दिये साब वहां लड़कों ने भी पीछे पढ़के दांद भीचके, मैंने का मैं भी दी तुमको छोड़ूगा जब तो तुम नहीं करोगे, तुम्हारा फर्ज, त तुम्हारा नमक का हक अदा करो, मारो इनको, जिसके हाथ में हातियार है, बी नाइस टुदे पीपल, बी नास्टी टुदे टेरिस्ट, समझ गए, मुझे अबाम से कोई लड़ाई नी, मुझे लड़ाई है, इनसे हैं जिसके हाथ में कलाशने कौव है, मारे, मुझे बोला का दूद पिया साली, जगा बता, टाइम बता, मैं आजाओंगा अपनी फॉज के साथ, वैसे भी तुमको धूड़ता रहता हूं, वैसे भी तुमको धूड़ता रहता हूं, भी हात नहीं चड़ते हूं मेरे, तो आज बता हूं मेरे, I told my deputy commander की थोड़ा टाइट कर लो सिके tell the boys to be, this thing को बोलो, अच्छा है, धूड़ धूड़ के लिए जिसको मरे जा रहे है, खाक की, like a needle in a haste, खोच चल के आजाए तो, इस से बड़ी खुशी क्या होगी किसी commander को, मैं ठीक है, मेरे पे हमला नहीं हुआ साब, मैं 24 घंटे वहां गूंगता रहता था, मैं हाड़ली I have stayed inside that headquarter, हफते में तीन या चार दिन बाहर मेरा, orders थे मेरे लड़कों को कि I will be going around, मेरे पे कोई हमला नहीं हुआ, हमला हुआ साब, एक गाओं है पती महल, हाँ, पती महल गाओं है, बस में बिचारे हिंदू वहां के जा रहे थे, पांच वो पांचों को नीचे किना, नाम बोलो, नाम बोलो, नाम बोलो, तुमी दहर, तुमी दहर, तुमी दहर, तुमी दहर, ले जा कि उनको उपर नाले में ले गए पती महल, और पांच माल डाले, एक छोटे बच्चे को छोड़ दिये जा कि बता देना बक्षी साब को, बता देना बक्षी साब को, तू जादा इतर पे दादागिरी दिखाएगा ये करेंगे ये हाल पांच साब उस गाहों में मारे बवाल खड़ा हो गया ये क्यों को कैसे उस वकत अपने अधवानी जी होम मिनिस्टर थे वहां से दबाव पड़ा डंडा पड़ा नौर्धन कमांड को तो नौर्धन कमांड को मैंने अपने बोल्टन हटा लिए डिस्पाइट माइ रिटें रिक्वेस्ट की साब मत करिये मत अंकभर करिये किस तो आड को आपने बोला नहीं रोड जादा जरूरी है तुम शट अप मैं शट अप हो जाओंगा और अब मैं उतना ही दोशी हूं शट अप को मानने का मैंने जाइन करो कोई नया बंदा आएगा एक साल तो समझने में लगेगा तो एनिवे एक हफता हुआ सब टागूड गाओं जानते हैं आप सब वहीं के तागूड गाओं आठ मार डाले फिर बावाल फिर ये मैं भी वहां पहुंच गया ये किया वो किया बारिश पढ़ चुकी सकते थे तीसरी जगह गये साब वो लोगो जाके गुलाब गड़ में मारे एक हफते बाद और तेरा और कहा हमारे साब वो वीडी सी थे हमारे गाओं के अंदर वो लड़के अच्छे थे उनको वर्ड वार वन की राइफले दे रखी थी वो कि तुम तब तक होल्ड करो मकी की फसल लगती है तो सब मवेशी माल लेकर ऊपर जाते हैं सतर साल के बुड़े असी साल की दादी और छोटे छोटे बच्चे जाते हैं उनको साब पकड़ा वहाँ पे लिटा दिया उसके फ्लोर ऑस दोग पे और उसको राइफल देखा है खेला उनके साथ ये क्या है ये गोली है अब खाओ ठाटाटाटाटाटाटाटाट करके ऊतैरा की तेरा मार डाले चोटे से बच्चे को छोड़ दिया लगाल अफट जोर से कि जा सालेवं बख्शी को बता देदे इस अब बता ने कर साब बवाल कड़ा हो गया बख्शी साहाब यूशेड पुट इन bloody papers you are not fit you are not dude यह वो यह मने का हां सब मैं फिट तो नहीं हूं लेकिन एक चीज़ मैं भी आपको बता रहा हूं कि इस इलाके को सभालूंगा तो मैं सभालूंगा इस इस माइ चार्च सरकार ने यह मेरे को अदेश दे के वेज़ा अब मैं सभालूंगा मुझे आपकी रिइंफ पल्टने थी मेरे पास रहे गई ग्यारा राश्टे राइफल चबविस राश्टे राइफल बड़ी तगड़ी पल्टने है इस फाज की एक कंपनी उससे ली एक कंपनी उससे ली एक प्लटून अपने कैंप से ली कोई 13-15 गाडियों का बड़ा काफला बनाया थ्री टन ग करेंगे लेकिन यहां कोई नहीं बिलना को वह भागे गया उसको 48 घंटे हो गया सब नहीं है मैं कहते हूं नेवर देलेश्यू कॉर्टन इंसर्च है वी ट्राइन फाइंड आओ वू डिडिडिकिस ने किया यह वो दो तीन दिन कॉर्टन सर्च हुई साब तो गाउं के सार करते सर एक منट और फिर वो सारे के सारे आए। किसी एक अपको बोल रहे हैं हम बाद में कोई नह बोले कि किसी एक ने मुख्बिरी करी हम सब आपको बता रहे हैं साब यह अबू मुस्तफा अबू गुलाब अबू अमेर इन्हों ने यह किया और दो यह गुजर गाइड थ तमाम जो 10-15 गाओं आसपास के हैं, all able-bodied males from 16 to 60, मेरो को यह आँचे है, और आप लोग आएंगे साथ, वो आए वहाँ पे, तो मैंने उनको लाशों की ऐसे वहाँ, पावर पॉइंट प्रोजेक्टर लगाया, और लाशों की मैंने उनको तस्वीरे दिखाεί, ठीक है साभ, मैंने लेसर पॉइंटर लिया, यह कौन है बताए, हूँ आप जानते हैं, साभ ये मुद्डी हैं, कितने साल की थी साभ, साथ साल की, ये कौन है साभ, ये उसकी बहन है साभ, ये कितने साल की थी ये तो पांच की थी थी ये लड़का कितने का था ये आठ का था था ये बुड़ा कितने का था ये आसी का था और ये बुड़िया ये 78 की थी मौलवी साहब थे वहाँ पर वो भी आये थे मैं का मौलवी साहब ज़रा कुरान शरीफ में एक आयात कि जिहाद में जिहाद में औरतों की जान बच्चों की जान बुरों की जान बख्ष दी जाए बिल्कुल है साब मैंने का आप प्लीज सुना दीजे कोंकि मैं बिल्कुल वो अलफाज नहीं जाना उन्होंने पड़के सुनाए मैंने का आप देखिए मैं आपको कह रहा हूँ कि अभू मुस्तफा एक मेरा पेगाम आपने भेजना है मेरे कुछ दोस्तों के नाम अभू मुस्तफा अभू खुलाब अभू उमेर तुम्हें जहां भागना है तुम भाग लो हिंदुस्तान की फाज अब हाथ धो के तुम्हारे पीछे भाव मैं गए बाकी टेररिस्ट तु हेल दिन दी आदर टेररिस्ट चाहे मुझे एक हफ्ता चाहे एक महीना चाहे एक साल लगे जहनम के कोने से मैं तुम्हें कहीं से भी ढूटने कालूँगा और तुम्हें मैं कुद्य की मौत मारूँगा क्योंकि तुमने कुरान शरीफ की हुकम अंजूली करी तुमको लगना है तुम हमसे लड़ो हमें लड़ने की तंकाह मिलती है लेकिन यह ओरते बच्चे छो अब तुम भुक्तोगे इसका और अल्ला ताला को तुम जो है खौफ देखो साब ये खबर पहुंच गई सब जगा कि जनरल साब ब्रिगेडियर साथ थे तब ये बोलके आएं हैं मुझे का सब वापस आजाओ और बहुत वहां जमु कश्मीर की वादी में बहुत देश भक्त लोग भी हैं जिनका नाम हम ले नहीं सकते हैं जो अपनी जान पे खेल के खबर देते हैं हिंदुस्तान की फौज को कितने रिस्क पे आप नहीं जानते वह आ गया मेरा लड़का बुला साब तुने जो धमकी दिना बहुत अच्छा किया क्यों तो बोले साब अपनी चाया से डर रहे किसी गाओं में दस मिनिट से जादा नहीं रहते अगर कोई उनकी तरफ देखता है उसकी पिटाई शुरू करते हैं तो साले मुखबरी करेगा तो कहता साब बात यह है कि जिस गाओं में जा रहे है वहां से ख़बर आ रही है मैंने कहानी कॉमेडी बंद कर अभी किदर है तो उसने बताया हमने ऑपरेशन लांच किया लड़े वो अपनी जान के लिए इसमें कोई शक नहीं क्योंकि वो गिर गए थे चारो तरफ से और जैसे ही हमने घेरा डाला हमको रेडियो पे मैसेज आ हो गई कुछ बचाओ बचाओ कुछ फायर खोलो ये कोलो वो खोलो हम समझ गए यह वो ही है मैंने अपने कमांडिंग आउसर को बेजा था मैंने का बेटा मैं आ रहा हूं I want them dead हमले किये कई सारे जंगल के बीच में खुला इलाका था जैसे की फुटबॉल का मैदान एक इंच कवर नहीं तीन लड़के थालत पहले दो मिनट में गाहल हुए एक लड़के के यहां पर लगी माथे से और यहां से निगल गई और वो फड़फडा रहा है जिंदा त मैं ऑपरेशन काल आफ करना हुए नहीं तो यह बच्चे मर जाएंगी सारे तो मैंने का यार तेरे लड़के मैं निकालोगा उनको मच जाने देना कसम तेरे गा तूंको मच जाने देना उन्होंने किया मैं का आप असॉल्ट असॉल्ट भंद करो इससे और नुक्सान होगा आप फ्लेम थ्रोर इस्तमाल करा रूसी हत्यार है थर्मबारिक वेपन फ्लेम थ्रोर कतसर कोई सिविलियन होए तो बहुत सीधा लौट स्पीकर लीजे और अनौन्स कर दीजे कि अगर कोई सिविलियन है प्लीज बाहर आ जाएए हम आपको कुछ नहीं करना चाहते हाथ पश्मीरी भाईयों को पंजाबी में इतनी बढ़िया गाली देनी नहीं आती जितनी यहां पे मेरे को भी सुनाई दे रही ही यह यह नेर्ट के ऊपर तो कहता है हाँ सर है तो कोई नहीं तो मैंने तो फिर कर फिर भी डाउट है तो यह ले मेरे से और आदर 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 चार सो फोट उपर लप्टे गई साब दो तीन घंटे जलके वो राख वो सब चीड के पेड़ते गोन थी राख हो गया एक घंटा लगा ठंडा होने में जब वहां गए तो हमें बॉड़ी शॉड़ी तो आप छोड़ दीजे हमें हड़ी के चूरे बिले जहां रीड की होत है यह सब थी वहां लाइने थी हां तीन एके 47 थी जिनका वुड़वक सारा जल गया और जो बैरल ऐसे मुड़ गया इतनी गर्मी थी वहां पर साथ 1,000 डिग्री सेंटीग्रेड एके 47 का बैरल जो सिर पे मारो सिर पढ़ जाता है वह ऐसे मुड़ गया ठीक है साब और मैंन नहीं उनको बोलो सुबह में आ रहा हूं और वहां पे सारे गाउंवाले मेरे कुछ चाहिए फिर प्रजेक्टर लगा पहले हमने वो लाशे दिखाई और ते बच्चों की मैंने का अब देख लीजे मालिक का फैसला हमारा इनसान कौन होता है मारने वाला इह मालिक का फैसल साथ उस वक्त सब दुनिया वहां ऐसे करके देख रही यह सितंबर दो हजार एक की बात है लेकिन एक बात है साथ सितंबर दो हजार एक के बाद वहां पे माइनॉरिटी का एक बंदा नहीं मना वो पराक्रम में हमको हटा लिया गया और जब हमारी फौजें जा रही थी तो उस वक्त हमने रेडियो सेट पेंटर साथ है अबे फौज जा रही है जा रही है बोले यार बाकी सब कुछ करना हिंदू नहीं मारना यार इतुए पागल कुत्तों की तरह वापस आ जाएंगे हि पिछले साल एक वहाँ पे हुआ है वो भी किस्तवार शहर के अंदर वो भी पता नहीं लोकल था या क्या था लेकिन वह है तो साब तरीका यह है अगर आपने आपको महाशक्ति कहते हैं तो हमने ही कहते कि आप चीन जैसे बरताव करो लेकिन जिसके हाथ में हत्यार है उसे तो भुगतना होगा साब और उसके खिलाफ नर्मी करना और पत्थर भी हत्यार है पत्थर भी हत्यार है मैं कहता हूं कि यह सारा फसाद का जर्ट तब खतम होगी माफ कीजे हरी सिंग साहब गए जो यह दूसरे खांदान हैं इनको भी जाना पड़ेगा जो दूसरे राज हाल पड़े हैं ना साहब दो तीन खांदान वहां की घंदी के लिए लड़के लड़ाख पराज करना चाहते हैं कह söबाता चाहते हैं जातारि टूसराप इसका एक सीथा territory and you please make it a logical thing ताकि कोई किसी के गले ना चड़े कोई किसी को तंग ना करे और अगर पाकिस्तान बीच में हस्तक शेप करता है तो मेरी मोदी जी से हाथ जोड के अपील है आप लीज वो करिये जो आपने कहा था आप प्लीज वो करिये जो आपने कहा था आपकी फाज हाथ फरफ के हैं 30 साल से यहां लाशों के जो दौर यहां गिरते जा रहे हैं कब तक चलेगा अप लीज हलाल मत करिये हमें जटका कर दीजिए हैं मरेंगे तो हम मरें लेकिन यह प्राबलम सॉल हो जाएगी क्योंकि प्राबलम जमु कश्मीर में नहीं है साहाब प्राबलम पाकिस्तान में प्राबलम की जर्फसाद की जर्फ पाकिस्तान में और यूट थो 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 थाटी फाइव एको मत हटाईए शौक लगी मैं बताता हूं 35 एको मत हटाईए 35 ए से ही जो बाद के ओर्डर हैं इलेक्शन कमिशन की वहां पे लगी है और कई सारे और हैं जो हमारी सरकार ने से अखरी बार 35 एका इस्तमाल करिए और चार यूनियन टेरिटरीज बना दीजिए उसके बाद आप 35 ए और 370 आपको हटाने की जरूरत ही नहीं को जेंड के स्टेट की एंटिटी ही कटम हो गई और जो होना चाहिए हमारे चार डिस्ट्रिक्ट वह हमारे पास हैं उसके बाद हम देखते हैं साब कौन कश्मीर को लेता है प्लीज सेंड क्लियर कट मेसेज किसा आप प्यार से बात करोगे प्यार ही प्यार है आप हमारे हो इसमें कोई शक नहीं लेकिन हथियार उठाओगे वो भी पाकिस्तान के तो देन आम सॉरी आपको इस देश की फौजों से निप कमांडर को अपॉलेजाई कि कराया गया किसलिए साब कि तीन बेरियर है एक सजन को बोला प्लीज ठैल जाईए अपना पहचान दिखाईए वो धार से मारके अब सब राजा खांदान है धार से मारके पहले बेरियर से निकल गए दूसरे बेरियर से निकल गए अब तीसरे पे नैचरिल्ली हला हो गया और उस गारड़ ने फमारी गोली वहां पे खत्म हो गया बवाल खड़ा हो गया जलिया वाला बाग ये बाग वो बाग तो साब ऐसा है उस वकृत हमारे army commander को apologize कर आया गया उस वकत उस जवान के खिलाफ action हुआ गोली चलाने के लिए टियार में है वो और सब वहां फौज की आपने ऐसी तैसी कर दी फिर फौज की कुछ बची-कुची को इज़त रह गई हो वर्दी वालों की चाहे फौज हो चाहे आपने दिखाया कि देखिए यह कितनी सेहनशील फौज है मारिये लाग एक और मारो एक और मार देखो कुछ नहीं कहा है इसमें अरे सहाब वो बिचारा गरीब अपनी पेट के लिए अपने कमाई के लिए अपनी खांदान को देखने के लिए उसने वर्दी डाली है लेकिन यह वर्दी हिंदुस्तान ने दिये उसे आप उस वर्दी की तोहीं मत कराये प्लीज डॉट यूट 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 पीपल दू थे जाप और सब थीक हो जाएगा जाए हिद्ट